चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और नए क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा the square root of a positive number less than less than hundred lie between, यानी कि एग्जामिनर ने क्या कहा कि ऐसे स्क्वायर रूट बताने हैं बताने हैं जो कि आपका हंड्रेड से नीचे हो। यानी कि सिंपल सी बात है, इसने कहा है कि जीरो से थाउजेंड के बीच में हो गए वो नंबर, जीरो से टेन के बीच में हो गए, माइनस टेन से और माइनस माइनस टेन से टेन के बीच में हो गए, माइनस हंड्रेड से हंड्रेड के बीच में हो गए, वो बताने। बट वो पूछ रहा है कि हंड्रेड से कम होने चाहिए, तो हंड्रेड से कम संख्या क्योंकि मेरी नाइन्टी नाइन होगी, तो जो मेरी सबसे हंड्रेड से कम या मेरी संख्या को नाइन्टी नाइन होगी, और मेरे पास फिर इसका नाइन्टी एट होगा, फिर मेरे पास नाइन्टी सेवन होगा, फिर मेरे पास में नाइन्टी सिक्स होगा, ऐसे ही करते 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 क्या मेरे पास आएगा जीरो जीरो, और इसमें मैंने क्या होगा, ये वन होगा प्लस का, ये टू होगा, ऐसे थ्री होगा, ऐसे फोर होगा आपका। इस तरह से ये जीरो से लेकर नाइन्टी नाइन तक के नंबर्स आएंगे मेरे। अब यहाँ पर देखिए तो ये मेरे पास माइनस वन होगा, माइनस टू होगा, माइनस थ्री होगा, माइनस फोर होगा, माइनस फाइव होगा, माइनस सिक्स होगा, माइनस सेवन होगा, माइनस एट होगा, माइनस नाइन होगा और माइनस का टेन होगा, माइनस का टेन होगा। अगर देखिए मैं इस नाइन का अगर मैं स्क्वायर रूट निकालूँ तो मेरे पास में माइनस थ्री आएगा, इस फोर का स्क्वायर रूट निकालूँ तो मेरे पास माइनस का टू आएगा, सेम ऐसे ही इस पॉजिटिव फोर का स्क्वायर निकालूँ तो मेरे पास में क्या आएगा, टू आएगा। लास्ट में अगर मैं नाइन का स्क्वायर करूँ तो मेरे पास एट्टी वन होगा और एट्टी वन का स्क्वायर रूट करूँगा तो मेरे पास में नाइन आएगा। तो एग्जामिनर ने पूछा है कि वो नंबर बताने हैं जिनका स्क्वायर इन हंड्रेड से कम हो, तो हंड्रेड से कम क्या होगा आपका, वो माइनस टेन से माइनस टेन से और टेन के बीच में होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर एक ये माइनस थ्री भी आ रहा है और ये क्या आ रहा है टेन से छोटा, टेन से बड़ा आ रहा है। तो यहाँ पर देखेंगे तो क्या आएगा आपका, ये नाइन से क्या आएगा मेरे पास में आपका छोटा आएगा, यानी कि ये पॉजिटिव नाइन से मेरे पास में क्या आएगा छोटा आएगा, और ये क्या आएगा मेरे पास में आपका माइनस नाइन से ये बड़ा होगा आपका। तो इसका मतलब ये यहाँ से यहाँ तक जो संख्या होगी वो माइनस टेन और प्लस टेन के बीच में होगी, यानी कि ऑप्शन जो सी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा।